Hello friends, Meera Devi latest cutting लेकर के आई हैं आज ब्लाउज़ की cutting एंड stitching. तो फ्रेंड्स देखो, इस तरह से मैंने ये आज मेरा ब्लाउज़ का कपड़ा है और मैंने ब्लाउज़ की cutting कर रही हूँ। तो इसकी जो मैंने लेंथ रखी है फ्रेंड्स, लेंथ है हमारी पंद्रह इंच और शोल्डर रखेंगे हम दस छः इंच, क्योंकि ये मैंने फोल्ड कर रखा है और चार तय बन चुकी है इसकी। तो फ्रेंड्स ये मैंने छः इंच रखा शोल्डर और छः, साढ़े छः इंच रखे मुड्ढे। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से मैंने रखने के बाद अब आठ इंच हमारे चेस्ट। तो फ्रेंड्स आठ इंच हमारे चेस्ट, दो इंच एक्स्ट्रा। तो देखो इस तरीके से यहीं पर मैंने निशान लगा लिए, फ्रंट पार्ट के भी इसी में ही है और बैक भी। तो फ्रेंड्स अब हमारा नंबर गले का, तो गला हम रख रहे हैं यानी कि छः इंच लेंथ है और फ्रेंड्स ढाई इंच इसकी चौड़ाई है, लेंथ इसकी छः इंच है। और फ्रेंड्स बैक साइड का गला हमारा दिल वाला गला रहेगा। तो देखो फ्रेंड फ्रेंड्स हमने इस तरीके से यहीं पर जो हमारा कपड़ा है उसी के अकॉर्डिंग हमने इसको कट कर लिया। और फ्रेंड्स ये हमने कट कर रहे हैं, पहले हमने ये जो निशान लगाया तो बैक साइड का है, तो बैक साइड को हम एक साइड कर देंगे क्योंकि हमने बैक साइड का पहले कट किए हैं मुड्ढे। तो फ्रेंड्स बैक साइड हमने एक साइड कर दी। और फ्रेंड्स अब हम फ्रंट फ्रंट का जो होता है तो थोड़े से मुड्ढे कुछ गहरे होते हैं। देखो इस तरीके से मैंने गहरे करके कट कर दिए। और ये मेरा गला भी, तो गला हमने पहले ही इसको कट कर लेना है बैक साइड फ्रंट के को। और देखो अब यहाँ से हम बाजू बाजू कट करेंगे क्योंकि ये हमारा अस्तर वाला गला है फ्रेंड्स, सॉरी अस्तर वाला ब्लाउज है। तो इसको हम अस्तर पहले कट करा है और कपड़े पे रख करके कुछ इस तरीके से ही कट करेंगे, वो दिखाएँगे देखो। तो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से बाजू रख दी हमने पाँच इंच, यहाँ से भी पाँच इंच, पाँच इंच में हमने निशान लगा लिया और निशान लगाते हुए अब हम इसको कट कर लेना है। देखो कुछ इस तरीके से बाजू के लिए हमारा ये हो गया और इस तरीके से हम इसको कट कर देना है। यहाँ से बाजू लेंगे, मोहरी में रखेंगे बाजू हमारी पाँच इंच, तो हम छः इंच ले लेंगे। देखो कुछ इस तरीके से अभी यहीं पर रख करके कुछ इस तरीके से कट कर लेंगे और यहाँ से भी हमने इस तरीके से कट कर लिया, बीच सेंटर में हमने निशान लगा लिया। तो फ्रेंड्स देखो अब वो हमारा अस्तर कट किया था, अब हमने कपड़ा कट कर लेना है इसी के अकॉर्डिंग, बिल्कुल सेम वैसे ही कट करना है जैसे कि हमने कट कर रखा है। तो इस तरीके से हमने ये कट कर लिया और कट करते हुए देखो यहीं पर इस तरीके से हमने निशान लगा करके कट कर लेना है। देखो इस तरीके से हमने ये कट कर लिया और कट करके हमने देखो बैक पार्ट हमने कट कर लिया। अब हमारा ये फ्रंट, फ्रंट को हम कुछ इस तरीके से कट कर लेना है। देखो बहुत ही अच्छे आसान तरीके से हमने इसको भी कट कर लिया। अब हमारी ये बाजू, तो बाजू हम बिल्कुल सेम इसी के अकॉर्डिंग कट कर लेनी है। इसको रखने के बाद, क्योंकि लेंथ हमने इसकी बाजू की रखी पाँच इंच, पाँच इंच हमें चाहिए तो कंप्लीट हमारी साढ़े चार इंच हो जाएगी। तो देखो हमने इस तरीके से अब ये हमने, ये मेरा गला है। तो फ्रेंड्स, बैक साइड का गला हमारा दिल वाला है कुछ इस तरीके से। चौड़ाई में मैंने ढाई इंच लिया है, लेंथ में मैंने ढाई इंच लिया है। दोनों साइड से मैंने बराबर रखा है, चौड़ाई में भी ढाई और लेंथ में भी ढाई। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने ये एक बॉक्स बना लेना है। तो ये बॉक्स बना लिया मैंने कुछ इस तरीके से। नीचे की साइड से मैंने, नीचे की साइड रखा मैंने, यानी कि साढ़े तीन इंच और ऊपर की साइड है हमारा कम। तो देखो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से यहीं पर गला कट कर लेना है। तो देखो कम बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इसको निशान लगा करके कुछ इस तरीके से कंप्लीट कर लिया। ये गला जो मैंने रखा है, इसकी जो मैंने लेंथ रखी है वो आठ इंच है। नीचे से ऊपर तक हमने आठ इंच लेंथ में रख लिया है। देखो कुछ इस तरीके से हमने ये गला बना करके तैयार कर लिया है। देखो इस तरीके से हमने यहीं पर निशान लगा लिया और बहुत ही प्यारा हमारा गला है ये। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से हमने दिल वाला गला बना लिया। तो हमने कपड़े के ऊपर अपना अस्तर रख लिया और राइट साइड से रख लिया है, यानी कि सीधी साइड से। और रखने के बाद हमने देखो बीच में इस तरीके से सिलाई लगा ली। और देखो इस तरीके से सिलाई लगाते हुए अब हम इसको सिलते जाएँगे। बहुत ही आसान तरीके से इसको सिल लेंगे। बिना बकरम के ही हमारा ये यानी कि दिल वाला गला बन के तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से। और यहीं पर अब हम इसको सिलाई लगा लेना है। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत कम समय में हम ये ब्लाउज बना के तैयार कर लेना है। तो देखो फ्रेंड्स, इसी के अकॉर्डिंग हमें सिलाई लगाते हुए लेके आना है। जिस तरीके से हमने ये दिल बनाया उसी के अनुसार हमें सिलाई लगा करके तैयार कर लेनी है। देखो कुछ इस तरीके से बहुत ही कम समय में बहुत ही प्यारा डिज़ाइन हमारा बनके तैयार है फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से। तो देखो हमने इस तरीके से यहीं पर सिलाई लगा लेनी है। सिलाई हम बहुत ही बढ़िया तरीके से लगा करके तैयार कर लेना है। देखो इस तरीके से। तो फ्रेंड्स हमने यहीं पर और यहाँ भी इस तरीके से सिलाई लगा ली और यहाँ से भी हम इस तरीके से सिलाई लगा करके तैयार कर लेंगे और यहीं से भी हम इस तरीके से ही सिलाई लगा करके तैयार कर लेनी है। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से हमने ये बना करके तैयार कर लिया दिल वाला गला। तब हम इसकी cutting कर लेंगे। cutting हम कुछ इस तरीके से ही कर लेंगे जैसे कि हमारे ये गला बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स हमने देखो बहुत ही कम समय में दिल वाला गला बना करके तैयार कर लिया है, बहुत ही आसान तरीके से। तो देखो फ्रेंड्स हमने ये इसको कट कर लिया और कट करने के बाद यहीं से इसको भी हमने कट कर लिया। अब हम इसमें छोटे छोटे कट लगा लेंगे। जहाँ पे हमारे राउंड साइड है, वहाँ पर हम कट लगा लेंगे। कट लगाते हुए कुछ इस तरीके से छोटे छोटे इस बात का विशेष ध्यान रहे कि हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से यहीं पर मैंने फोल्ड कर लेना है। पहले इसको काट लेना है। जो हमारा एक्स्ट्रा है कपड़ा हम उसको कट कर लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स हमने यहीं से भी कट कर लेना है। जो हमारा एक्स्ट्रा है हमने उसको कट कर लिया और कट करते हुए कुछ इस तरीके से अब हमने देखो इस तरीके से यहीं पर फोल्ड कर लिया और फोल्ड करते हुए देखो कितना प्यारा हमारा ये गले का डिज़ाइन बनके तैयार है फ्रेंड्स। मैंने इसकी लेंथ ज़्यादा नहीं रखी और इसका अब हम किनारे किनारे सिलाई लगाते जाएँगे। कुछ इस तरीके से हमने किनारे किनारे सिलाई लगा लेनी है। और फ्रेंड्स हमने इस तरीके से सिलाई लगाते हुए बहुत ही कम समय में हमने ये ब्लाउज़ का डिज़ाइन बना करके तैयार कर लिया है बैक साइड का। तो देखो फ्रेंड्स हमने ये तैयार कर लिया है और ये हमारा इस टाइम मैं फ्रंट का बना रही हूँ। फ्रंट का गला बना करके तैयार कर लेना है कुछ इस तरीके से। पहले मैं इसको कच्चा कर लूँगी। तो देखो हमारे ब्लाउज बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से तैयार हो जाएगा। हमने इसको इस तरीके से यहीं पर देखो इस तरीके से यहीं पर मैंने इस तरीके से बना करके तैयार कर लिया है और तैयार कर लिया है कुछ इस तरीके से। अभी मैंने तैयार कर लिया, अब हम इसको कट करके और इसको फोल्ड कर देंगे। फोल्ड कुछ इस तरीके से करेंगे देखो फ्रेंड्स। और जो हमारा एक्स्ट्रा है हम उसको कट करते जाएँगे आसानी से। तो फ्रेंड्स हमने ये कट कर लिया है और छोटे छोटे कट लगा लिए। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे कुछ इस तरीके से। इसको कट लगाने के बाद फ्रेंड्स ये कट हमारे इसलिए लगाते हैं ताकि हमें फोल्ड करने में आसानी रहे। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से यहीं पर मैंने ये प्लेटें डाले और प्लेटें डालते हुए कुछ इस तरीके से यहीं पे मैं प्लेटें डाल लूँगी। और फ्रेंड्स देखो इस तरीके से दूसरी भी प्लेट हम इसी तरीके से डाल लेंगे इसी के अकॉर्डिंग। तो ये दोनों प्लेटें हमारी बैक साइड में डल के तैयार हो चुकी हैं फ्रेंड्स। अब हम डालेंगे, ये प्लेटें हमारी बैक साइड में डल के तैयार हैं। फिर हम डालेंगे फ्रंट में। तो ये हमारी जो प्लेटें डली हैं ये हमारी फ्रंट में प्लेटें डाल के तैयार कर रहे हैं हम कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स बहुत ही प्यारे तरीके से हमारी ये प्लेटें डल के तैयार हैं। देखो इस तरीके से मैंने ये प्लेटें डाल ली हैं। तो फ्रेंड्स ये चुने हमने कुछ इस तरीके से डाल के तैयार कर लेनी है।
बहुत ही कम समय में हमने ये ब्लाउज बना करके तैयार कर दिया फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं और मेरी वीडियो देख रहे हैं, जल्दी से जाइएगा ताकि आपको मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो मिलती रहे। जल्दी से जाइएगा, मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट में लिखना ना भूलें फ्रेंड्स। देखो इस तरीके से मैंने यहीं पर शोल्डर ज्वाइंट कर लेने हैं कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, हमने ये शोल्डर भी ज्वाइंट कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से ये शोल्डर ज्वाइन करते हुए, तो ये हमने शोल्डर ज्वाइन करते हुए कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से मैंने ये शोल्डर ज्वाइन करके तैयार कर लिए हैं बहुत ही प्यारे तरीके से। अब हम इसको इस तरीके से बाजू लगा, यानी कि सॉरी, ये जो इस टाइम में पट्टी लगा रही हूँ ब्लाउज में घटवा पट्टी होती है ये, इस इस पे हमें हुक लगाने होते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से ये पट्टी कट कर ली और इसको लगा लिया। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, जो एक्स्ट्रा हो रही है उसको हम कट कर देंगे। तो देखो फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से यहीं पर इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। अब फोल्ड करते समय देखो इस तरीके से का विशेष ध्यान रखें। अब हमने देखो इस तरीके से यहाँ पर अब घटवा पट्टी, यानी कि जिस पे हमें आई बनानी होती है वो वाली पट्टी डाल।